बॉलिवुड के दबंग सलमान खान आज हिंदी सिनिमा के सूपरस्टा है आज सलमान खान जिस मुकाम पर है वहां तक महुचने के लिए कड़ी महनत के साथ साथ उनकी अच्छी किसमत का बहुत बड़ा हाथ है उनके नाम से ही फिल्में बॉक्स आफिस पर तुफान मचा देती हैं लेकिन सलमान खान का स्टार बनने के पीछे एक शक्स का बहुत बड़ा हात्रा है क्या आप जानते हैं ये कौन हैं? आपको बता दे कि ये कोई और नहीं बलकि मशूर अक्टर यूसुफ खान के बेटे फरास खान है जी हाँ, फरास खान ने नफे के दशक में कई फिल्मों में काम किया क्या आप भी सोच में पढ़ गए कि भला फरास खान का सलमान खान के स्टार डम से क्या लेना देना? ये तो हम सबी जानते हैं कि सलमान खान की डेबियो फिल्म बीवी हो तो ऐसी कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई थी जिसके बाद वो बॉलिवुड में काम तलाश रहे थे वहीं उन दिनों डारेक्टर सूरज बरजातिया अपनी अगली फिल्म मैंने प्यार किया बना रहे थे इस फिल्म के लिए उन्होंने फरास खान को बतौर लीड अक्टर साइन भी कर लिया था शूरज शूरू होने से कुछ दिन पहले ही फरास खान की तबियत अचानक खराब हो गई जिसके वज़े से वो शूरज बरजातिया अपनी फिल्म को रोकने के लिए तयार नहीं थे सूरज ने फिल्म की फीमेल लीड के लिए मौडल शबीना दत का ओडिशन किया था जिसमें वो पास नहीं हो पाई लेकिन सूरज ने शबीना से पूछा कि क्या वो फिल्म के लीड अक्टर के लिए किसी एक्टर का नाम सुझा सकती हैं उस वक्त शबीना कई टीवी विग्यापनों में काम कर चुकी थी और वो सल्मान खान के साथ भी एक एड फिल्म में काम कर चुकी थी तब शबीना ने सूरज बरजातिया को सल्मान का नाम सुझाया फिर क्या था? परजातिया तुरंत राजी हो गए लेकिन सलमान खान इस फिल्म को नहीं करना जाते थे उन्हें लगता था कि ये काफी soft film है लेकिन सूरज परजातिया ने भी हार नहीं मानी आखिर उन्होंने सलमान को राजी कर ही लिया फिल्म बनी और ब्लॉक बस्टर रही जिसके बाद सल्मान खान रातो रात स्टार बन गए फिल्म की सफलता के बाद सल्मान खान के पास एक के बाद एक बड़े फिल्मेकर्स की फिल्मों के ओफर आए जिसके बाद सल्मान खान बॉलिवुड के सुल्तान बन गए वहीं दूसरी तरफ अक्टर फरास खान ने महंदी, फरेब, दूलन बनू में तेरी दिल ने फिर याद किया जैसे फिल्मों में काम किया लेकिन उन्हें किसी भी फिल्म में काम्याबी हासिल नहीं हुई कई फिल्मों के बाद भी फारास का करियर नहीं चल पाया और धीरे धीरे वो गुन्नाम होकर रहे गए